Hello friends, recipe Pitaara channel में आज बन रहा है मसाला पूरी। तो मसाला पूरी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेते हैं एक कटोरी आटा, एक कटोरी बेसन और एक छोटी कटोरी सूजी। या यूँ कहे कि आटे का हाफ बेसन लेना है और बेसन का हाफ सूजी लेना है। और अब हमें इसमें ऐड करना है कुछ मसाले। चूँकि हम मसाला पूरी बना रहे हैं तो मसाला तो ऐड करना ही है। तो धनिया की थोड़ी सी कटी हुई हरी पत्तियाँ ले ली हैं हमने और एक चौथाई चम्मच अजवाइन लिया है, एक चौथाई चम्मच जीरा लिया है। अजवाइन को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अजवाइन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस पूरी में। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर लिया है हमने और एक चौथाई चम्मच नमक लिया है। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है और एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर। गरम मसाले हमको इसमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करने हैं। दो से तीन बड़े चम्मच हमने ऑयल लिया है। ऑयल डालने से पूड़ियाँ बहुत ही सॉफ्ट बनती हैं, तो ऑयल को भी बिल्कुल भी स्किप ना करें। अभी सारे मसालों को इस तरह से हमें मिक्स करना है हाथों से, ताकि ऑयल अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए आटे का कलर भी चेंज हो गया है और अभी इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके आटे को रोटी जैसा गूंद करके तैयार करेंगे। आटा गूंद करके रेडी हो गया है, अब इसे रेस्ट करने देते हैं। तो आटा को हमने 15 मिनट तक रेस्ट करने दिया है। अभी आटे के दो भाग करते हैं और एक भाग से छोटी-छोटी लोइयां बना करके पूरियों के लिए तैयार करते हैं। पूरियों को आप अपने हिसाब से थोड़ा सा छोटा या थोड़ा सा बड़ा बना सकते हैं। तो जब तक लोइयां बन करके तैयार हो रही हैं तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में पड़े हुए बेल आइकन के घंटे को ज़रूर प्रेस करें। इससे मेरे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहेगी। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, दोस्तों के साथ शेयर करना भी बिल्कुल ना भूलें। तो पूरी के लिए सारी लोइयां बन करके तैयार हो गई है। अभी हम एक एक लोई को उठा करके इस तरह से पूरियाँ बेल करके तैयार करेंगे। इस तरह की पूरी आपने इससे पहले कभी बनाई थी? अगर हाँ तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर नहीं बनाई थी तो अब कब बना रहे हैं ये भी बताइएगा। तो अभी हमें इस तरह से सारी पूरियाँ बेल करके तैयार कर लेनी है, या आप इस तरह से भी एक एक पूरियाँ बनाते जाएंगे और तलते जाएंगे, इस तरह से भी कर सकते हैं। तो हम तीन से चार पूरियाँ बेल लेते हैं, उसके बाद तलना स्टार्ट करते हैं। तो हमने पूरियाँ बना करके तैयार कर ली हैं, अभी तलना शुरू करते हैं। तो हमने पहले ही कढ़ाई में तेल डालकर गर्म होने के लिए रख दिया था। थोड़ा सा आटा डाल करके चेक कर लेते हैं। तो अभी आटा धीमे धीमे ऊपर आ रहा है, इसका मतलब अभी 10 से 15 सेकेंड हमको तेल और भी गर्म करना है।
तो इस तरह से इसको बाहर निकाल देते हैं और 10 से 15 सेकेंड अभी हो गए हैं। अब हमको एक एक पूरियाँ इस तरह से डाल करके तलनी है। पूरियाँ तलने के लिए चूल्हे का फ्लेम मीडियम टू हाई होना चाहिए और एक एक पूरियाँ इस तरह से हम डालते जाएँगे और हल्का सा कलछी से दबा करके फुलाते जाएँगे। तो देखिए हमने पूरी डाल दिया था, अच्छे से फूल गई है। अभी हम इसमें दूसरा पूरी भी डाल करके तल लेते हैं। यह पूरियाँ गरम और ठंडा दोनों तरह से खाने में अच्छी लगती है, तो आप जिस तरह से भी चाहें इसे खा सकते हैं। इसी तरह से हमें सारे आटे की लोइयाँ बनाकर जो हमने रखी है, सबकी पूरी इसी तरह से हमें तल करके तैयार कर लेनी है। इस पूरी को आप किसी भी फेस्टिवल पे बना सकते हो, किसी भी पार्टी में बना सकते हो, या जब भी आपका मन करे आप बना करके खा सकते हो। तो इसी तरह से सारी पूरियाँ तल करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए पूरियाँ दोनों तरफ से अच्छे से सीख गई हैं। अभी हम इसे तेल से बाहर निकाल लेते हैं। मसाला पूरी की यह रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।